आज की वीडियो में आपको मैं ये समझाऊंगा कि print-of-demand business क्या होता है, print-of-demand business के लिए जो डिज़ाइन है वो आप कहाँ से बनाओगे, और साथ में एक प्लेटफॉर्म आपको दूंगा जहाँ पे बस आपको अपना डिज़ाइन देना है और वही आपके कस्टमर तक प्रोडक्ट को प्रिंट करके भेज देंगे। चाहे आपको कप बेचना है, टी शर्ट बेचना है, हुडीज बेचना है, किताबें बेचना है, जो भी बेचना है उसके ऊपर प्रिंट करके वो प्रोडक्ट आपके कस्टमर तक भेज देंगे। ऐसे एक प्लेटफॉर्म भी बताने वाला हूँ। तो आज की वीडियो एकदम लास्ट तक देखना क्योंकि इसमें पूरा ट्यूटोरियल आपको मिलने वाला है। और हाँ, ये वीडियो को देखने के बाद विद इन सेकेंड आप अपने स्टोर भी खोल पाओगे, वो भी बिल्कुल फ्री। तो सबसे पहले बात करते हैं कि print-of-demand business होता क्या है। तो देखो, आपने ना इंटरनेट पे बहुत सारा इस तरह का प्रोडक्ट देखा होगा जहाँ टी शर्ट के ऊपर प्रिंट है, सेम प्रिंट ही कप के ऊपर है, पेन के ऊपर सेम प्रिंट है, या फिर पिलो के ऊपर सेम प्रिंट है। और ऐसे प्रोडक्ट को प्रिंट करके बेचने की प्रक्रिया को ये बोला जाता है print-of-demand, जो कि आप नेशनल, इंटरनेशनल यानी अमेरिका, अफ्रीका कहीं भी आप भेज सकते हो। पहले क्या होता था, ये बिजनेस अगर आप शुरू करते थे तो आपकी इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा लगती थी। जैसे आपको प्रिंटर खरीदना पड़ेगा, आपको टी शर्ट खरीदना पड़ेगा, अगर आप कप का बिजनेस करना चाह रहे हो तो आपको कप खरीदना पड़ेगा, साथ ही साथ आपको ही शिपमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद कस्टमर से पैसा भी आप ही को लेना है, तो बहुत सारा झंझट होता था। लेकिन आज के टाइम क्या हो गया, बहुत सारे print-of-demand की website आ गई है जिसको कि प्लेटफॉर्म बोला जाता है, पीओडी प्लेटफॉर्म बोला जाता है। जैसे कि उसमें से एक है Gearlaunch. Gearlaunch क्या करते हैं, वहाँ पे सिंपली आपको प्रिंट देना है, अपने हिसाब से कपड़ा चूज करना है और वहाँ पे आप अपने एक स्टोर खोल पाओगे। आपको सिंपली स्टोर में लोगों को लाना है। जब कोई बंदा आपकी website में आकर प्रोडक्ट बाय करेगा तो Gearlaunch क्या करेगा, आपके कस्टमर तक प्रोडक्ट भेज देगा और जो आपका पैसा बनता है, जो एक्स्ट्रा मार्जिन आपने ऐड किया है वो आपको मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे एक भी रुपए इन्वेस्ट करने की जरूरत है ही नहीं। इवन website जो है वो भी आप फ्री में बना सकते हो, आपको पैसा लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले तो आपको मैं ये दिखाता हूँ कि डिजाइन आप कैसे बनाओगे और उसके बाद आपको Gearlaunch की ट्यूटोरियल भी देने वाला हूँ कि कैसे वहाँ पे जाके आप अपना प्रोडक्ट लिस्ट करोगे, अकाउंट खोलोगे, कैसे अपनी website बनाओगे। पूरे ए टू जेड नॉलेज आज की वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो सबसे पहले तो आप डिजाइन बनाना सीखते हैं। देखो, डिजाइन बनाने के लिए सबसे बेस्ट website मेरे को लगता है वो लगता है कैनवा। सिंपली कैनवा में आ जाओ, यहाँ पे देखोगे यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि हमको सिंपली जाना है डिजाइन स्पॉटलाइट में। जैसे आप जाओगे तो यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा मग्स हो गया, ठीक है, टी शर्ट हो गया, हुडीज हो गया। तो सिंपली हम टी शर्ट में क्लिक करते हैं। जैसे कि हमने टी शर्ट में क्लिक किया, टी शर्ट में क्लिक किया तो यहाँ पे सिंपली हमको करना है क्रिएट टी शर्ट में क्लिक करने के बाद सिंपली हमारे पास एक इस तरह का पेज आ जाएगा और यहाँ पे आपको बहुत सारा है, पहले से बहुत सारा आपको इमेजेस मिल जाएगा। मान के चलो हम ये इमेज लेते हैं। लेने के बाद सिंपली हम बैकग्राउंड को क्या करेंगे, हटा देंगे। बैकग्राउंड को हम डिलीट कर दिए। अब सिंपली इसको हम क्या करेंगे, डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे इसको सिंपली मैं डाउनलोड कर लूँगा और उसके बाद इस प्रिंट को मैं टी शर्ट के ऊपर डाल दूंगा, ठीक है। या फिर यहाँ पे आपको बहुत सारा मिल जाएगा। मान के चलो कि आपको शूज़ से रिलेटेड कोई डिज़ाइन चाहिए तो यहाँ पे जाना, सिंपली शूज़ लिखना, तो शूज़ से रिलेटेड बहुत सारा आपको डिज़ाइन यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे मैं शूज़ के इसको ही, इसी को मैं ले लूँगा। इवन देखो इसमें ना आप एडिट भी कर सकते हो। जैसे बैकग्राउंड जो कलर है वो आपको ब्लैक लेना है, है ना, या फिर आपको शूज़ चेंज करना है तो शूज़ भी चेंज हो जाएगा। सिंपली एलिमेंट में जाके लिखोगे शूज़, तो यहाँ पे शूज़ भी आ जाएगा, शूज़ भी आ गया, जैसे हम शूज़ ही चेंज कर देते हैं सीधा। इसके ऊपर ना जैसे ये तो अभी मैं आपको पूरा ए टू जेड सिखा नहीं सकता, है ना, तो इसके ऊपर ना हमारे कोर्स है, कैनवा के ऊपर एक कोर्स है जो कि हमने बहुत ही सस्ता रखा है। हमारी एक website है the digital school dot I O, उसके ऊपर कैनवा का एक कोर्स भी आपको मिल जाएगा जो कि एकदम सस्ता है। तो उस कोर्स से आप कैनवा के बारे में पूरे ए टू जेड सीख सकते हो, है ना। बहुत ही मस्त कोर्स है, मस्त मतलब बहुत ही औसम है, मतलब <laughs> बहुत डिटेल में हमने उसमें बात की है, ठीक है। तो जैसे हम ये एक प्रिंट तो हमारा बन गया, तो ऐसे ही आपको डिज़ाइन में बहुत सारे प्रिंट मिल जाएगा, थोड़ा बहुत एडिटिंग आप सीखोगे तो प्रिंट आप बना सकती हो। तो सिंपली इसको मैं क्या करूँगा, इसको डाउनलोड कर लूँगा। हम जैसे मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, एक बार डाउनलोड हो जाए फिर हम Gearlaunch की website में जाएंगे और उस website को हम एक्सप्लोर करेंगे। सिंपली हमने डाउनलोड कर लिया, अब हम जाएंगे Gearlaunch के website में। यह है Gearlaunch का website. यहाँ पे आपको दिखेगा प्रोडक्ट सेक्शन, इनके पास कौन कौन सा प्रोडक्ट है, कौन कौन सा प्रोडक्ट आप बेच सकते हो। जैसे कि अपेरियल्स हो गया, यहाँ पे आप देखोगे यूनिसेक्स टी शर्ट है, लॉन्ग स्लीव्स है, ठीक है। वही आप बाथरूम में देखोगे तो बाथरूम का भी बहुत सारा प्रोडक्ट है, इसके ऊपर भी आप अपना प्रिंट डाल के सेल कर सकती हो। ये बेडरूम का बहुत सारा ऑप्शन है, है ना, किचन डाइनिंग का है, ड्रिंक वेयर का है। तो यहाँ पे आपको हर तरह का प्रोडक्ट मिल जाएगा। साथ ही साथ आप ओन स्टोर में क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो एकेडमी भी है, यहाँ से आप सीख सकते हो कैसे आपको पीओडी यानी print on demand business शुरू करना है। यहाँ पे बहुत सारे आपको क्लासेस मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आपको ट्रेनिंग मिल जाएगा। साथ ही साथ टाइम टू टाइम आप अगर इनके साथ जुड़ते हो, टाइम टू टाइम इनके बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, वहाँ पे आपको इन्वाइट किया जाएगा और वहाँ पे आपको चीज़ें सिखाई जाएगी। Gearlaunch की एक कम्युनिटी भी है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप प्रिंटिंग बिजनेस सीख सकते हो और अपने आप को ग्रो कर सकते हो। उसके साथ साथ Gearlaunch के जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उनके साथ आप जुड़ सकते हो, वहाँ से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखो प्रोडक्ट भी नीचे है, कौन कौन सा प्रोडक्ट ये रखते हैं, किस किस प्रोडक्ट के ऊपर आप अपना इमेज डाल के ऑनलाइन सेल कर सकते हो। थोड़ा सा शायद आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ूंगा तो चीजें एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो उनकी website हो गई, ठीक है। इसको आप क्या कर सकते हो, इसको अपने दूसरे website के साथ इंटीग्रेट भी कर सकते हो। मान के चलो कि पहले से आपका शॉपिफाई एक website बना हुआ है, है ना, उसमें आप इंटीग्रेट कर सकते हो। Etsy का कोई website है उसमें इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑर्डर डेस्क का हो गया तो आप इंटीग्रेट भी कर सकते हो, बट आप यहाँ पे फ्री में अपना website भी बना सकते हो, ठीक है। कैसे बनाना है वो मैं दिखाता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली जाना है साइन इन में, आपको अपने डिटेल डालना है। देन जैसे ही website अप्रूव करेगा तो आपका अकाउंट खुल जाएगा। जैसे आपका अकाउंट खुलेगा तो आपका जो अकाउंट है कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये रहेगा डैशबोर्ड जो कि आपको दिखेगा, बाकी यूजर को बैकएंड में जो website आपका बना हुआ है वो दिखेगा। जैसे सिंपली मैं नीचे यहाँ पे स्टोर में क्लिक करूंगा, जैसे ये मेरे स्टोर का नाम है, ये मैं क्लिक किया तो ये रहा मेरा स्टोर, ठीक है, जहाँ पे हम प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं। कैसे लिस्ट करते हैं वो भी मैं सिखाने वाला हूँ। तो हम एक बार फिर डैशबोर्ड में चलाएंगे और एक एक करके हम ऑप्शन देखते हैं। सबसे पहले आता है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड में सबसे पहले आएगा परचेज, कितने लोगों ने बाय किया यहाँ पे लिखा आएगा, जो भी आपका प्रॉफिट रहेगा वो यहाँ पे लिखा आएगा, स्टोर विजिट यहाँ पे लिखा आएगा और जो कन्वर्जन रेट है वो यहाँ पे लिखा आता है। जैसे मैं लास्ट सेवन डेज का करूँगा तो यहाँ पे जैसे कितने स्टोर विजिट हुआ है वो सारी चीज़ें यहाँ से आप डेट वाइज देख सकते हो। देन आते हैं सेटिंग सेक्शन। सेटिंग सेक्शन में जाने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आप अपना स्टोर का नाम लिख सकते हो। जैसे मेरे स्टोर का नाम मैंने टी कार्ड्स लिख के रखा है, आप इसको चेंज भी अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हो, बट अभी मैं यही रहने दूंगा। यहाँ से आपको अपना टाइम जोन जो है वो चेंज करना है। जैसे आप इंडिया में है तो सिंपली आप इंडिया लिख देना है, फिर इंडिया के बाहर आप बेचना चाहते हो तो वो टाइम जोन डाल देना है। जैसे मेरे को अमेरिका में बेचना होगा तो मैं सिंपली अमेरिका लिख के रखूंगा। वही यहाँ पे आप डोमेन नेम, जैसे मैं आप देखोगे कि मैंने एक अपना डोमेन जो है वो कनेक्ट करके रखा है। यहाँ पे आप अगर डोमेन कनेक्ट नहीं करते हो तो आपको एक सब डोमेन प्रोवाइड किया जाएगा। वही नीचे आप देखोगे यहाँ पे अपना लोगो जो है वो अपलोड कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आप फेविकॉन अपलोड कर सकते हो। लोगो बेसिकली website का लोगो होता है, फेविकॉन जो है ये ऊपर का ये जो सेक्शन है इसको फेविकॉन बोला जाता है। ठीक है, करने के बाद सिंपली आप यहाँ से सेव कर सकते हो और यहाँ पे आप अपना जो टीम मेंबर है वो भी आप ऐड कर सकते हो। वही आपको अगर फेसबुक का पिक्सल वगैरह ऐड करना है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, गूगल टैग मैनेजर ऐड करना है वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो। ठीक है, तो जैसे ये पेज आपका बन जाएगा तो सेटिंग वाली जो चीज़ें हैं वो कंप्लीट हो जाता है। देन आता है स्टोर का फ्रंट साइड, यानी जो हमारी ये website है ये website की डिज़ाइन। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे देखो बहुत सारा ऑप्शन है। सबसे पहले तो ये आपका यूआरएल हो गया, website का हो गया। वही यहाँ पे मेन्यू सेक्शन आता है। मेन्यू बेसिकली क्या होता है, ऊपर का जो सेक्शन है उसको मेन्यू बोला जाता है। यहाँ पे आप ऐड पेज में क्लिक करोगे, ऐड पेज पे आप अपने हिसाब से एक नया मेन्यू यहाँ पे बना सकते हो। जैसे ये मेन्यू बन गया और इसको मैं सेव कर दूंगा। जैसे मैं सेव करूंगा और इसको मैं रिफ्रेश करूंगा तो हमारा एक मेन्यू यहाँ पे आ गया, ये हमारा एक मेन्यू यहाँ पे आ गया। ठीक है, मोर सेक्शन में एक नया मेन्यू आ गया। तो ऐसे हम मेन्यू वगैरह यहाँ से बना सकते हैं। इसको आगे पीछे भी सिंपली से आगे कर दिया और यहाँ पे रिफ्रेश किया तो देखो ये आगे पीछे हो गया है ना, ये पीछे ये आगे हो गया। तो इस तरीके से आप चीज़ों को आगे पीछे कर सकते हो। देन है कैंपियन। अब कैंपियन जो है यहाँ पे आप अपना प्रोडक्ट जो है वो लिस्ट करते हो। जैसे कि हमने एक इमेज बनाया था, अब हम उस प्रोडक्ट को लिस्ट करेंगे जो कि यहाँ पे शो होगा। उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, आपको जाना है क्रिएट कैंपियन में। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको लिंक डालना है। जैसे कि हम एक इमेज बनाए थे शूज़ का, नाइकी शूज़ का, तो सिंपली नाइकी शूज़ में डाल दूंगा। नाइकी शूज़ हमने डाल दिया तो ये हमारा लिंक बन जाएगा। इस लिंक में अगर वो क्लिक करेगा तो हमारा जो प्रोडक्ट है वो शो होगा, लेकिन हमने अभी तक प्रोडक्ट लिस्ट नहीं किया। उसके लिए सिंपली आपको जाना है डिजाइनर्स में। डिजाइनर में जाने के बाद आपको सिंपली जो इमेज है वो यहाँ पे अपलोड करना है। जैसे मैं इमेज में क्लिक करता हूँ और यहाँ पे इस इमेज को मैं ले लेता हूँ। इमेज में ले लिया तो अब यहाँ पे इमेज शो होने लगा है। अब इसमें आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे अब ऐड प्रोडक्ट करोगे कि ये जो इमेज है ये इमेज आप कौन कौन से प्रोडक्ट में दिखाना चाहते हो। जैसे मैं ऐड प्रोडक्ट में सिंपली जाऊंगा और मैं चाहता हूँ कि टी शर्ट में दिखे, तो टी शर्ट में क्लिक करके मैं सिंपली नेक्स्ट में क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे देखो बहुत टाइप का टी शर्ट है, अलग अलग टाइप का टी शर्ट है। मान के चलो कि आपको इस टी शर्ट में वो इमेज डालना है तो सिंपली इसमें क्लिक करना और देन उसके बाद ऐड कर देना, तो ये प्रोडक्ट ऐड हो गया। अब देखो मान के चलो कोई बंदा है जिसको ये प्रिंट पसंद आ गया, बट वो चाहता है कि वो ऐसे टी शर्ट में नहीं, वो कप के ऊपर प्रिंट रहे, तो सिंपली आपको क्या करना है, ऐड प्रोडक्ट में जाना है, कप में क्लिक करना है और सिंपली नेक्स्ट करना है। तो जैसे ये कप हो गया, कप के ऊपर हम ऐड कर दिए। अब जिस डिज़ाइन को देख के आएगा उसको टी शर्ट में भी ये डिज़ाइन दिखेगा और कप में भी यही डिज़ाइन दिखेगा। ये छोड़ के अगर आप टी शर्ट में अलग अलग टाइप के अगर टी शर्ट में ये प्रिंट देना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। जैसे मैं हुडीज़ में दे दिया, किड्स के हुडीज़ में दे दिया, ठीक है। तो ऐसा मल्टीपल प्रोडक्ट एक ही इमेज के लिए जोड़ सकते हो। साथ में इसको आगे पीछे करना है वो आप कर सकते हो। तो ये हो गया ये प्रोडक्ट का कॉस्ट, ठीक है। अगर कोई कस्टमर बाय करेगा तो वो 11.80 डॉलर देके इस प्रोडक्ट को बाय करेगा। लेकिन यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना अमाउंट डालना है। मान के चलो कि यहाँ पे जैसे बारह डॉलर, ऑलमोस्ट बारह डॉलर है, तो हम यहाँ पे मैं पंद्रह कर दूंगा। तो अब क्या हुआ, जो प्लेटफॉर्म है वो रखेगा ग्यारह डॉलर, ग्यारह पॉइंट अस्सी डॉलर और बाकी का टू पॉइंट नाइन्टी एट डॉलर आपके अकाउंट में डलवा देगा, ठीक है। उसके बाद मान के चलो इसका आपको मल्टीपल कलर चाहिए तो पिक कलर में क्लिक करोगे कि कौन कौन से कलर में आप सेल करना चाहते हो। जो जो कलर में सेल करना चाहते हो वो यहाँ पे क्लिक करके सिंपली सेव कर दोगे। तो अब ये प्रोडक्ट जो है वो जब लिस्ट होगा तो आपका जो कस्टमर है वो अपने हिसाब से ऐसे कलर भी चूज कर सकता है। वही मैं मग में भी कलर देख सकता हूँ कि भैया दो टाइप का मग है, व्हाइट एंड ब्लैक, ठीक है। तो ऐसे आप कलर भी चूज कर सकते हो। रेट जो है ये आपका यूनिट कॉस्ट है, बट इसको आपको मैक्स अपने हिसाब से रेट बढ़ा देना है ताकि आपका भी जो कमीशन है वो आपका बन जाए। आपका कमीशन रहेगा टू पॉइंट नाइनटीन डॉलर, ठीक है। यहाँ पे भी मैं इसको तीस डॉलर कर देता हूँ। तो ये जो प्राइस है वो अब हम डाल दिए हैं। अब सिंपली क्या करना है, आपको करना है सेव एंड एग्जिट। देन उसके बाद कुछ इस तरीके से आपका प्रोडक्ट रहेगा और यहाँ पे आपका प्रोडक्ट जो है वो एक्टिव हो चुका है। सिंपली हम लिंक में क्लिक किए तो देखो हमारा प्रोडक्ट कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये हमारा प्रोडक्ट जो है कुछ इस तरीके से दिखेगा। देखिए अभी अच्छा दिख रहा है ना, जैसे शर्ट के ऊपर डिजाइन आ गया। वही मैं मग में क्लिक करूंगा तो इस तरीके से मग के ऊपर दिखेगा डिज़ाइन। हुडीज़ के ऊपर करूँगा और यहाँ से मैं जैसा ऑरेंज चूज़ कर लिया तो ऐसा दिखेगा। अब कोई भी ऐड टू कार्ट करके प्रोडक्ट को बाय करेगा, अपने हिसाब से साइज़ को चूज़ करके प्रोडक्ट को बाय करेगा तो आपका जो कमीशन है वो आपको मिल जाएगा। आपको बस ये website की मार्केटिंग करनी होगी। जैसे website में ट्रैफिक आएगा, कोई प्रोडक्ट बाय करता है तो आपको अपना प्रॉफिट मिल जाएगा। एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, इसमें आपको इंटरनेशनल मार्केट को ही टारगेट करना है क्योंकि उन्हीं लोग डॉलर में खरीदते हैं और वहीं से आपकी सबसे ज़्यादा कमाई होने वाली है, ठीक है। प्लेटफॉर्म क्या करेगा, प्रोडक्ट खुद पैक करके आपके कस्टमर तक छोड़ के आएगा। तो इतना ही ज़्यादा आसान है एक स्टोर क्रिएट करना। थोड़े बहुत और फीचर है, मैं आपको दिखा देता हूँ। या प्रमोशन का ऑप्शन है, मान के चलो कि आपने इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग करवाया, उसको कोई कोड दिया, मान के चलो कि भुवन मैम आपका website का प्रमोशन किया और वहाँ पे वो कोड डाला कि भुवन मैम, जिससे उसको बीस परसेंट डिस्काउंट मिला, तो उसके लिए जो कोड है वो यहाँ से क्रिएट होता है, डिस्काउंट कोड यहाँ से क्रिएट होता है, ठीक है। वही यहाँ पे कैंपेन का जो भी डिटेल होगा वो यहाँ पे शो होगा। ऑर्डर वगैरह जितना ऑर्डर वगैरह आएगा सब यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। वहीं पे यहाँ पे आपको कस्टमर का डेटाबेस मिल जाएगा जो कि आप डाउनलोड कर सकते हो। सिंपली डाउनलोड करके उस डेटा को आप अपने पर्सनल काम में यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे ईमेल का ऑप्शन है, जैसे वो डेटाबेस आपको मिल गया तो उसके बाद आप यहाँ से उनको ईमेल भेज सकते हो, ईमेल मार्केटिंग कर सकते हो जो कि बिल्कुल फ्री है, आपसे एक रुपये भी यहाँ पे चार्जेस नहीं लिया जाएगा। यहाँ से आप अपने कस्टमर को ईमेल भेज सकते हो, क्रिएट ईमेल में क्लिक करके ईमेल वगैरह आप उनको भेज पाओगे।
देन बात आती है पे आउट का कि आपको पे आउट कैसे मिलेगा। तो सिंपली जितना भी आपका पेमेंट रहेगा वो यहाँ पे डिटेल आएगा। आप सिंपली रिक्वेस्ट पे आउट करके सिंपली अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर करवा सकते हो, पेपल अकाउंट के थ्रू भी अपने अकाउंट में डलवा सकते हो, या फिर पेओनियर अकाउंट जो कि विद इन कुछ घंटे में ओपन हो जाता है, तीन दिन के अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ जाता है, वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। तो इतने आसानी से आप अपना drop shipping बिजनेस शुरू कर पाओगे। यहाँ पे कुछ और ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे देखोगे करेंट स्टेटस, जैसे हम इसमें क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे देखो एक चीज़ और है कि आप अगर एक भी प्रोडक्ट नहीं बेचते हो, ठीक है, तो आपको ब्लू कैटेगरी पे डाला जाता है। वही अगर आप अगर पाँच हज़ार प्रोडक्ट बेच दोगे तो आप सिल्वर कैटेगरी में आ जाओगे, दस हज़ार बेचोगे तो गोल्ड में, पंद्रह हज़ार बेचोगे तो प्लेटिनम में। तो ऐसा ऐसा आपको कैटेगरी दिया जाता है। उसका लाभ क्या होता है नीचे हम जाके देखते हैं। मान के चलो कि आप ब्लू में हो, ठीक है, तो वहाँ पे आपको एक नेक टी शर्ट का रेट पड़ेगा thirty eight rupees, thirty eight dollar. वही अगर आप सिल्वर में चले गए तो उसका रेट धीरे से कम हो जाएगा, गोल्ड में जाओगे तो आपको और कम पड़ेगा, प्लेटिनम में और कम मिलेगा, और डायमंड में जाओगे और कम, और फर्स्ट डोमेस्टिक में जाओगे तो और कम, ठीक है। जो ड्रेस आपको थर्टी एट में पड़ रहा था वो आपको थर्टी फाइव फाइव में मिल जाएगा, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा पाओगे। तो जितना ज़्यादा प्रोडक्ट बेचोगे उतना कम रेट आपको पर प्रोडक्ट का मिलने वाला है। तो इतना ही ज़्यादा आसान है कि Gearlaunch में अपना एक print on demand business open करना। ना आपको प्रिंट का झमेला है, ना आपको डिलीवरी का झमेला, आपको कोई भी झमेला नहीं करना है। तो Gearlaunch प्लेटफॉर्म की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप उनके साथ जुड़ सकते हो। साथ ही साथ उनके कम्युनिटी लिंक, सोशल मीडिया के जितने लिंक्स है सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जुड़ सकते हो। लेकिन अगर आपको ये जानना है कि print on demand business open तो कर लिए, लेकिन उसके मार्केटिंग कैसे करोगे, उसको सेल कैसे करोगे, तो उसके लिए बाजू वाली वीडियो देख सकते हो। इस वीडियो में मैंने पूरे डिटेल में बताया हुआ है कि print on demand business बनाने के बाद कैसे उसकी मार्केटिंग की जाती है। इस वीडियो में अभी तक करीब नब्बे हजार व्यू आ चुके हैं, बहुत अच्छी चली वीडियो, तो वो वीडियो जाके आप देख सकते हो। तो मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय, टेक केयर।